रूमिनेंट्स घास का पाचन कर सकते हैं। इसे सक्षम बनाने के लिए उनका पाचन तंत्र रूपांतरित है। आइए देखें कैसे। रूमिनेंट अपना भोजन निगल लेते हैं और इसे अपने आमाशय में जमा करते हैं। उनके आमाशय का ये भाग रुमेन कहलाता है। रुमेन भोजन को आंशिक रूप से पचाता है। आंशिक रूप से पचा हुआ भोजन जुगाल कहलाता है, जो बाद में वापस मुख में आ जाता है और जंतुओं द्वारा चबाया जाता है। ये पूरी प्रक्रिया रोमंथन कहलाती है।